Vice president article 63, the vice president of India, there shall be a vice president of India, यानी कि भारत में क्या होगा, एक उपराष्ट्रपति होगा। प्रेसिडेंट कौन सेक्शन है, कौन आर्टिकल है प्रेसिडेंट, कौन सा आर्टिकल याद कीजिएगा आप लोग, 63 है vice president of India. Article 64, the vice president to be ex officio chairman of the council of state. Council of state किसको बोलते हैं? काउंसिल ऑफ स्टेट, हाँ काउंसिल ऑफ स्टेट हुआ राज्यसभा। और हाउस ऑफ पीपल किसको बोलते हैं? लोकसभा को। हाँ तो याद रखिएगा, जहां भी लोकसभा लिखा हुआ रहेगा वहां लिखा हुआ रहेगा house of the people, house of people, और काउंसिल ऑफ स्टेट बोलते हैं राज्यसभा को। तो लोकसभा में क्या होता है? लोकसभा में एक स्पीकर होते हैं और एक डिप्टी स्पीकर होता है, होता है ना, जो कंडक्ट करवाते हैं, सबको बोलने का मौका देते हैं, बैठ जाइए बैठ जाइए बोलते रहते हैं, देखे हो कि नहीं? हाँ हाँ, वो समझ लो कि वो लोकसभा का मॉनिटर होता है वो, और उनकी अनुपस्थिति में डिप्टी स्पीकर काम करते हैं। और ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो होते हैं, एमपी जो होते हैं, उन्हीं के अंदर से चुने जाते हैं, स्पीकर और डिप्टी स्पीकर लोकसभा में। राज्यसभा में क्या होता है? राज्यसभा में जो आपके vice president होंगे, जो देश के राष्ट्रपति होंगे, वो उसके इसके एक्स ऑफिसर होंगे, इसको चेयरमैन बोलते हैं। लोकसभा में स्पीकर बोलते हैं, डिप्टी स्पीकर बोलते हैं, और यहां पे स्पीकर बोलते हैं, अम, क्या बोलते हैं इसको, यहां पे चेयरमैन बोलते हैं। ओके, लोकसभा में स्पीकर बोलते हैं और राज्यसभा में चेयरमैन बोलते हैं। तो vice president जो होते हैं वह राज्यसभा में एक्स ऑफिसो में मतलब होते हैं, चेयरमैन होते हैं। यही कह रहा है आपको article 64। The vice president shall be ex officio chairman of the council of states and shall not hold any other office of profit. यानी क्या होंगे, उपराष्ट्रपति जो होंगे राज्यसभा के पदेन सभापति होंगे बाय डिफॉल्ट। जो आपके देश का राष्ट्रपति होगा वही आपका क्या होगा, राज्यसभा का चेयरमैन होगा। ओके, और उसके बाद वह किसी भी लाभ के पद को धारण नहीं करेंगे। तो लाभ का पद आप लोगों को प्रेसिडेंट में बता दिए हैं, लाभ के पद को वह धारण नहीं करेंगे। ठीक है, प्रोवाइडेड that, ध्यान समझिएगा, provided that during any period when the vice president act as president or discharge the function of the president, Under article 65 he shall not perform the duties of the office of the chairman of the Council of State and shall not entitled to any salary or allowance payable to the chairman of the Council of State under Article 97. अब ध्यान से समझ लीजिए इस चीज को। आप लोगों को राष्ट्रपति में मैं बताए थे कि जब राष्ट्रपति का पद रिक्त रहता है, किसी कारणवश खाली रहता है, तो देश का जो उपराष्ट्रपति होगा वह क्या करेगा, तब तक राष्ट्रपति का पद संभालेगा। बताए थे, याद है? जब राष्ट्रपति का पद खाली रहेगा तो हमारे जो उपराष्ट्रपति महोदय हैं वो क्या करेंगे, राष्ट्रपति का पद संभालेंगे। और जब कोई उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का काम कर रहा होगा उस वक्त, ठीक है ना, वह राज्यसभा का चेयरमैन नहीं रहेंगे, राज्यसभा का चेयरमैन वाला काम नहीं करेंगे। और उनको जो सैलरी मिलेगी वह भी जितने दिन तक प्रेसिडेंट रहेंगे प्रेसिडेंट वाला सैलरी मिलेगा उनको। एक बात और बता देते हैं कि उपराष्ट्रपति पद के लिए कोई वेतन नहीं है, उपराष्ट्रपति पद को कोई वेतन नहीं दिया जाता है, बल्कि वह राज्यसभा के सभापति होते हैं, इसलिए उनको वेतन है, उस पद को वेतन है। ओके, आप लोग देखते हैं उपराष्ट्रपति का जो सैलरी क्या हुआ, हाँ वो सिर्फ एक पद, हाँ हाँ वो उपराष्ट्रपति, वो राज्यसभा के जो वो चेयरमैन होते हैं, हाँ नहीं चेयरमैन जो होते हैं राज्यसभा के वो चेयरमैन होते हैं, इस पद के लिए उनको सैलरी है, ठीक है ना, बाकी जो भी विधि व्यवस्था है, उप-, उपराष्ट्रपति पद के लिए कोई सैलरी नहीं है। यहां पे ये साफ साफ दोनों चीजें लिखा हुआ है कि अगर वह vice president जब एक्ट करेगा प्रेसिडेंट की तरह, ठीक है, तो, अ, 65 के अंदर अभी, अभी पढ़ेंगे हम लोग, the shall not, they shall not perform the duties of office of chairman, वो चेयरमैन का काम नहीं करेंगे। उसके बाद shall not be entitled any salary और allowance payable to the chairman, और वह किसी भी चेयरमैन, क्योंकि चेयरमैन को सैलरी है, बोले हैं जस्ट कि उनको एज ए चेयरमैन सैलरी मिलता है, तो वो उस चीज के लिए इंटाइटल नहीं होंगे, बल्कि वो राष्ट्रपति का काम कर रहे हैं तो राष्ट्रपति का सैलरी लेंगे वहां पे वो। क्लियर? अच्छा, इसके, इसका क्या क्वालिफिकेशन चाहिए हमको, उपराष्ट्रपति होने के लिए क्वालिफिकेशन क्या क्या चाहिए, पहले आप ये देख लेते हैं हम लोग, क्वालिफिकेशन क्या चाहिए हमको। ये आर्टिकल आपको 66 में दे रखा है, आर्टिकल 66, आर्टिकल 66 क्लॉज 3 होगा, क्लॉज 3 लिख लीजिएगा, आर्टिकल 66 क्लॉज 3 के पास लिख लीजिएगा, qualification for the office of vice president.
क्या कह रहा है इसमें? इसका क्वालिफिकेशन होने के लिए हमको चाहिए क्या? देश का उपराष्ट्रपति होने के लिए हमको no person shall be eligible for election as vice president unless, सबसे पहले वह भारत के नागरिक होने चाहिए। Clear? He complete the age of 35 years, 35 साल कंप्लीट हो जाना चाहिए। Very good. Is qualified for election as a member of council of state, Rajya Sabha में निर्वाचित होने की योग्यता रखनी चाहिए, क्योंकि वो राज्यसभा के ही चेयरमैन होते हैं, इसीलिए राज्यसभा का सदस्य चुने जाने का जितनी जितनी योग्यता चाहिए उतनी योग्यता इनके अंदर चाहिए। क्लियर? उसके बाद वह किसी भी लाभ के पद को धारण नहीं करेंगे। He must not hold any office of profit under the government of India and government of any state. ये बताए हैं, लाभ का पद बताए हुए हैं, वहां से देख लीजिएगा। वह किसी भी लाभ के पद को धारण नहीं करेंगे। ये आपको चार क्वालि-, मतलब कि क्वालिफिकेशन है उनके अंदर, vice president के अंदर होनी चाहिए, चुने जाने की योग्यता होनी चाहिए, भारत के नागरिक होने चाहिए, 35 साल उम्र हो जाना चाहिए, राज्यसभा के सदस्य चुने जाने की योग्यता होनी चाहिए, और इसके बाद किसी भी लाभ के पद को वह धारण नहीं करें। तो ये आपका आर्टिकल 66 क्लॉज 3 कह रहा है क्वालिफिकेशन। अब नेक्स्ट हम लोग आ जाइए, फिर पहले हम लोग कहां थे, 65 पर आ जाइए। 65, 65 कह रहा है article, the vice president to act as president और to discharge his functions during casual vacancies in the office और during the absence of president. ये वहां भी बता चुके हैं आपको। आर्टिकल 65 कह रहा है कि इनका जो काम होगा क्या होगा, कि अगर राष्ट्रपति नहीं है अपने पद पे, किसी भी कारणवश उनकी अनुपस्थिति है, आकस्मिक रिक्ति हो गई है, कैजुअल वैकेंसीज, उन, उस कंडीशन में जो देश का उपराष्ट्रपति होगा वह राष्ट्रपति का पद संभालेगा। कब कब राष्ट्रपति का पद खाली होता है पता है आप लोगों को? बताइए जरा।
जब वो विदेश कर जाते हैं या किसी वजह से पद त्याग उसके लिए।
राष्ट्रपति की मृत्यु हो जाए, हाँ, सबसे पहले जो, सबसे पहले अगर राष्ट्रपति की मृत्यु हो जाए, इसके बाद या पद त्याग कर दें, रिजाइन कर दे वो, इसके बाद पद से हटा दिया जाए, पद से हटा दिया जाए, इंपीचमेंट, हाँ वेरी गुड, इंपीचमेंट आ जाए, तो किसी भी कंडीशन में अगर राष्ट्रपति का पद खाली है तो जिस दिन से खाली होगा उपराष्ट्रपति जो होंगे उस तारीख से राष्ट्रपति का काम करेंगे। ओके, उस दिन से वो क्या करेंगे, राष्ट्रपति का काम करेंगे।
क्लियर? तब तक काम करेंगे जब तक फिर नए राष्ट्रपति का चुनाव ना हो जाए, नए राष्ट्रपति अपने पद पर वापस ना आ जाए। ओके, दूसरा कंडीशन, एक तो ये हुआ, एक, एक तो ये सिचुएशन हो गया। दूसरा सिचुएशन क्या है कि मान लीजिए राष्ट्रपति बीमार हो जाएं और उनको अपने इलाज के लिए विदेश चले जाना पड़े, लंबे समय के लिए, एक महीने के लिए, दो महीने के लिए, तीन महीने के लिए विदेश जाना पड़ जाए, तो उस कंडीशन में क्या करेंगे, वह उपराष्ट्रपति को अपना चार्ज देकर जाएंगे। उनकी अनुपस्थिति बीमारी या किसी अन्य कारण से हो जाए और, और वो अपना काम करने में असमर्थ हो जाए, ठीक है, तो उपराष्ट्रपति क्या करेंगे, उस तारीख से राष्ट्रपति का पद संभाल लेंगे जब तक कि फिर वो वापस आ नहीं जाए। एक दो कंडीशन हो गया ये, ठीक है। थर्ड, थर्ड कह रहा है the vice president shall during and in respect of the period while he is so acting as to discharging the function of president have all the powers. जब एक उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का कद संभा-, पद संभालेंगे तो वह उनका सारा उनको पावर रहेगा, जो एक राष्ट्रपति के पास पावर होता है सारा उन, उनके पास जो है उनका पावर चला जाएगा, लायबिलिटी चला जाएगा, सारा उनको सैलरी, अलाउंस, सारा सुविधा राष्ट्रपति की तरह मिलने लगेगा। ये आर्टिकल आपको 65 कह रहा है। क्लियर? तो कोई खास बात है नहीं। क्लियर? हाँ हाँ। नेक्स्ट आ जाइए, इलेक्शन ऑफ vice president. ये सब याद रखिएगा, सब छोटा छोटा चीज है, फटाफट याद कर लीजिए। Election of vice president, article 66, उपराष्ट्रपति का निर्वाचन, article 66। अब देखिए इस, इसके इलेक्शन में कौन-कौन पार्टिसिपेट करते हैं। The vice president shall be elected by the member of an electoral college consisting of the members of both houses of parliament. ध्यान से समझिएगा, दोनों सभा के, लोकसभा के और राज्यसभा के जो मेंबर हैं वह पार्टिसिपेट करेंगे। इलेक्ट्रल कॉलेज इसको बोलते हैं हम लोग। वहां पे कौन-कौन पार्टिसिपेट करते थे प्रेसिडेंट के इलेक्शन में? लोकसभा सदस्य, राज्यसभा सदस्य और स्टेट का लेजिस्लेचर असेंबली, विधानसभा के सदस्य, और वह भी इलेक्टेड मेंबर, नॉमिनेटेड मेंबर नहीं। बट उपराष्ट्रपति के इलेक्शन में ध्यान दीजिएगा, the vice president is elected by an electoral college consisting of all members of the Lok Sabha and Rajya Sabha including the nominated ones.
अंतर समझ में आ गया ना? यहां पे राज्य के विधानसभा का जिक्र नहीं है और यहां पे नॉमिनेटेड मेंबर भी हैं, वह भी पार्टिसिपेट करेंगे। राष्ट्रपति के इलेक्शन में नॉमिनेटेड मेंबर पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, बट उपराष्ट्रपति के इलेक्शन में लोकसभा और राज्यसभा के जितने भी सदस्य हैं सभी पार्टिसिपेट करेंगे, चाहे वो इलेक्टेड हो चाहे वो नॉमिनेटेड हो। और तरीका वही है, प्रोपोर्शनल जो है रिप्रेजेंटेशन होता है, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट जो होता है उसी तरीके से होता है, जो प्रेफरेंशियल बोले थे आपको वन टू करके दे दिया जाता है, उसी तरीके से दिया जाएगा। हम्म, हाँ, वो एमएलसी है ना, वो, वो राज्य के मुख्यमंत्री हैं, तो वो उनका मुख्यमंत्री होने के लिए अलग क्राइटेरिया है। मुख्यमंत्री होने के लिए क्राइटेरिया है कि आप क्यों नहीं, नहीं तो स्टेट का कहां पार्टिसिपेट कर रहा है, लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य। हम स्टेट में कहां आए हैं? पार्लियामेंट के जो दो ऑर्गन हैं लोकसभा और राज्यसभा, उसके सदस्य करते हैं उपराष्ट्रपति के इलेक्शन में पार्टिसिपेट। राज्यसभा में आप लोग स्टेट चले आते हैं, काहे भूल जाते हैं, वो विधानसभा है, राज्य में विधानसभा होता है, समझे? हाँ, क्लियर। तो नेक्स्ट आ जाइए, नेक्स्ट दो नंबर देखिएगा, 66 का क्लॉज 2, थर्ड तो पढ़ ही दी है क्वालिफिकेशन में, क्लॉज 2 देखिएगा। The vice president shall not be member of either house of parliament or of house of legislature of any state, and if a member of either house of parliament or of house of the legislature of any state be elected vice president, he shall be deemed to have vacated his seat, his seat in the house of on date which he enters upon his office of vice president. Same चीजें जो प्रेसिडेंट में पढ़े थे हम लोग। vice president किसी भी सभा का सदस्य नहीं होगा, ना लोकसभा का होगा, ना राज्यसभा का होगा, ना स्टेट में विधानसभा का होगा। अगर कोई ऐसा मेंबर इलेक्शन लड़ता है और वो जीत जाता है तो जिस दिन से वह अपने ऑफिस में इंटर्ड करता है, यानी कि ओथ ले लेता है एज ए vice president, उस दिन से वह सीट खाली समझा जाता है। क्लियर? क्लियर? हाँ, वेरी गुड। उसके बाद क्लॉज 3 में क्वालिफिकेशन है, क्लॉज 4 में बता ही दिए हैं कि उपराष्ट्रपति कोई भी लाभ का पद धारण नहीं करेगा, क्लॉज 4 में है। अब आइए article 67, हम फटाफट करते, करते चलिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं है इस, इन सब में। पढ़िएगा घर में बैठ के आराम से, इत्मीनान से, अगर टाइम हो आप लोगों के पास तो, टाइम नहीं है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, टाइम की कमी है आप लोगों के पास, पता है हमको। क्या ओके, ठीक है, नेक्स्ट आ जाइए, term of office of vice president. The vice president shall hold office of a term, sorry, the vice president shall hold office for a term of 5 years from the date on which he enters upon his office. इनका जो टेन्योर होगा वह 5 साल का होगा। जिस दिन, और किस दिन से काउंट होगा, जिस दिन वह इंटर करेंगे ऑफिस में, यानी कि जिस दिन वो ओथ ले लेंगे, शपथ ग्रहण से हम लोग मानते हैं कि उस दिन से उनको चार्ज मिल जाता है। तो जिस दिन से वह ओथ ले लेंगे, अपने ऑफिस में इंटर करेंगे, उस दिन से यह 5 साल के लिए इनका कार्यकाल होगा। ओके, इसमें नेक्स्ट और देखिए क्या क्या है। प्रोवाइडेड that, परंतु a vice president may by writing under his hand address to president, vice president जो अपना रेजिग्नेशन देंगे, अगर उनको त्याग पत्र करना देना होगा, अपने पद का उनको अगर छोड़ना होगा, तो वह राष्ट्रपति को देंगे। राष्ट्रपति किसको देते थे? उपराष्ट्रपति को देते थे। और उपराष्ट्रपति किसको देंगे? राष्ट्रपति को देंगे। Next, a vice president may removed from his office by a resolution of the council of state passed by the majority of all the then member of the council and agreed to by the house of the people, but no resolution for the purpose of this clause shall be moved unless at least 14 days notice has been shall be moved been given to the, uh, intention to move the resolution. देखिए बड़ा अच्छा चीज है। राष्ट्रपति को कैसे हटाया जाता था? राष्ट्रपति को हम लोग क्या लाते थे? इंपीचमेंट लाते थे, महाभियोग लाते थे। 14 दिन की नोटिस देते थे और उसके बाद उन पर क्या करते थे? महाभियोग लाते थे। और महाभियोग के बाद जो है अगर पास हो जाता था महाभियोग, महाभियोग का अपना तरीका बताए थे आप लोगों को, उस तरीके से अगर महाभियोग पास हो जाता था तो फिर उनको अपने पद से हटा दिया जाता था। उपराष्ट्रपति के केस में क्या होता है, यहां पे इनको जब अपने पद से हटाना होता है तो राज्यसभा में लाया जाता है रेजोल्यूशन, क्योंकि वो राज्यसभा के क्या होते हैं, चेयरमैन होते हैं। जितने भी वहां पे सदस्य होते हैं, समस्त सदस्य, ऑल मेंबर्स हो राज्यसभा के, उनके द्वारा बहुमत से पारित होना चाहिए ये रेजोल्यूशन। ओके, और बाद में फिर लोकसभा भी इस पर सहमत होना चाहिए। ठीक है, 14 दिन के पहले इनको भी नोटिस दिया जाता है, बिना नोटिस दिए आप ये रेजोल्यूशन नहीं ला सकते हैं, 14 दिन पूर्व नोटिस दिया जाता है। क्लियर।
अगर आपके उपराष्ट्रपति को हटाना है अपने पद से तो यह रेजोल्यूशन जो होता है राज्यसभा में आता है और यह मेजोरिटी से पास करवाना होता है उस सभा में। उपराष्ट्रपति को 14 दिन पहले नोटिस देनी होती है और उसके बाद लोकसभा भी जो है क्या होना चाहिए, सहमत होनी चाहिए इस चीज से। ठीक, इसका सी नंबर दे रखा है आर्टिकल 67 का ही कि उपराष्ट्रपति उनका कार्यकाल समाप्त होने के बाद भी अपने पद पे बने रहेंगे जब तक कि कोई नया राष्ट्रपति जो है आ नहीं जाए। ओके, अवधि समाप्त होने के बाद भी अपने पद को धारण करेंगे जब तक कि कोई उनका उत्तराधिकारी जो है पद को ग्रहण ना कर ले। क्लियर? एकदम सिंपल सिंपल चीजें हैं, करते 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 चले चाहिए फटाफट जल्दी से। बस आप लोग आर्टिकल याद रखिएगा। 67 देख लिए हम लोग। 67 में क्या था हम लोग का? टर्म ऑफ ऑफिस था vice president का और रेजिग्नेशन था। 67 के बी में भी देख लिए हम लोग, रिमूवल ऑफ vice president था। आइए नेक्स्ट, नेक्स्ट। अच्छा, इसका क्या क्या फंक्शन है? इनका फंक्शन बता ही दिए थे। उपराष्ट्रपति का फंक्शन कितने में है आर्टिकल? कौन सा आर्टिकल में उपराष्ट्रपति का फंक्शन है? अगर आप लोग को उपराष्ट्रपति का फंक्शन पूछा जाएगा तो कौन सा आर्टिकल मेंशन करेंगे आप लोग, बताइए जरा। हम पढ़ा दिए हैं। नहीं, 65 में है ना आर्टिकल 65। अच्छा नहीं नहीं आर्टिकल, हाँ 65 में पूरा लिखा हुआ है कि vice president कब कब जो है प्रेसिडेंट का काम करेंगे। उसका इनका फंक्शन यही है। सबसे पहला तो यह राज्यसभा को जो है मॉनिटरिंग करेंगे, राज्यसभा का एक्स ऑफिसर चेयरमैन होते हैं, और उसके बाद जब राष्ट्रपति नहीं रहेंगे तो उपराष्ट्रपति जो है राष्ट्रपति का सारा फंक्शन करेंगे। ये article 65 में, ये तो कर ही दिए हैं आप लोगों को। चलिए नेक्स्ट आ जाइए। बहुत छोटा चीज है उपराष्ट्रपति, बहुत बड़ी, बहुत बड़ा टॉपिक नहीं है। नेक्स्ट आ जाइए 68, time of holding election to fill vacancy in the office of vice president and the term of office of person elected to fill casual vacancy. The election to fill a vacancy caused by the expiration of the term of office of vice president shall be completed before the expiration of the term. यह भी सेम चीजें हैं। उपराष्ट्रपति का पद रिक्त होने से पहले ही उपराष्ट्रपति का इलेक्शन हो जाना चाहिए ताकि वह पद रिक्त ना रहे। ओके, अगर उपराष्ट्रपति की मृत्यु क्लॉज टू में अगर उसको पद से हटा दिया गया है या किसी और कारण से, जैसे निर्वाचन अभी तक नहीं हुआ है, अगर पद रिक्त है तो उसके, उसको क्या करना है, otherwise shall be held to as soon as possible after the occurrence of the vacancy and the person elected to fill the vacancy shall subject to provision of article 67 be entitled to hold office for the full term of five, five years from the date on which he enters upon the office. तो सड़सठ में हम लोग क्या देखे थे, सड़सठ में हम लोग देखे थे term of office of vice president देखे थे, ऊपर में देख लीजिएगा सारा चीज इसमें, ठीक है ना, कि अगर उनका पद किसी भी कारण से खाली हो गया तो सड़सठ के जो हम लोग वहां सड़सठ का देखे थे आर्टिकल, उसके अधीन रहते हुए अपने पद को ग्रहण करेगा और वह पांच साल अपना कार्यकाल पूरा करेगा। जब तक कि मान लीजिए कि इलेक्शन नहीं हुआ, कोई, कोई पद उसका वैकेंट हो गया है, ठीक है ना, तो जब तक कि नया इलेक्शन अगर किसी को, किसी को अगर बनाते हैं तो वो तब तक रहेगा जब तक कि इसका कार्यकाल पूरा ना हो जाए। लेकिन सड़सठ में ध्यान रखिएगा, सड़सठ में वह आदमी क्या होना चाहिए, हम सड़सठ के अधीन, सड़सठ में क्या है article 67 में तो राष्ट्रपति का निर्वाचन है ना, बोलिएगा, term of office of vice president है ना।
जो भी आएगा पाँच साल के लिए रहेगा।
हाँ, तो अगर हम लाते हैं फिर किसी को, तो जब तक उसका कार्यकाल पांच साल का नहीं होगा तब तक वो अपने पद पे रहेगा, जब तक फिर नया इलेक्शन नहीं हो जाएगा। ओके
पद में भरने के लिए जो भी आएगा पाँच साल तक रहेगा।
आनंद, रंजीत, समझिए इस चीज को। हाँ, कि अगर हम किसी तरह से कैजुअल वैकेंसी हो गया तो जब तक कि अगर इलेक्शन नहीं हो रहा है तब तक ये अपने पद पे रहेगा, जब तक इसका पांच साल फिर पूरा नहीं हो जाएगा। क्लियर? नेक्स्ट, हाँ नेक्स्ट आ जाइए, 69 आ जाइए। इसका ओथ है, ओथ में कुछ नहीं है, ओथ में फॉर्मेट बना होता है, उसको पढ़ देना होता है। Every vice president shall before entering his office make and subscribe before the president or some person appointed in this behalf by him an oath or affirmation in the following form. लिखा हुआ फॉर्मेट बना हुआ है, ठीक है ना। राष्ट्रपति के सामने या राष्ट्रपति के द्वारा जो, जो नॉमिनेट आदमी होगा उनके सामने उनको शपथ लेना है और शपथ में वो लिखा रहेगा कि मैं डैश डैश डैश, ठीक है ना, अपनी विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा और जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला, वाला हूं उसके कर्तव्यों का श्रद्धा, श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगा। ये आपका फॉर्मेट है, इस फॉर्मेट में वह काम करेंगे। क्लियर?
इसके बाद लिखा हुआ है 70 में लिखा हुआ है discharge of president's function in other. अच्छा ये तो हम लोग प्रेसिडेंट में फिर चले गए, बीच में मिक्स है और हमारा कहीं पे और कुछ नहीं है, बस हमारा प्रेसिडेंट vice president समाप्त। vice president में हाँ 69 के बाद नहीं है फिर, हाँ उसका फिर प्रेसिडेंट वाला रोल जो पढ़े थे हम लोग, तो ये हमारा प्रेसिडेंट एंड vice president दोनों हमारा कंप्लीट हो गया। क्लियर? हम नेक्स्ट क्लास में हम लोग कुछ आगे देखेंगे।